सिख समाज के द्वारा संचालित पहला और एकमात्र ये स्कूल है। इस विद्यालय के साथ हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। उत्तरोत्तर ये विद्यालय विकास करे। और मैं ज्यादा नहीं बोलते हुए आप सभी को फिर से एक बार आपका अभिनंदन स्वागत करते हुए और आप सब लोगों का भी ये आशीर्वाद मिले आपके इस भाई को, कितने बड़ी जिम्मेदारी को निभाने में हमको ताकत मिले। और ये भी हम बताना चाहेंगे आज के इस अवसर में कि मोदी की गारंटी में जो वादा हमारी पार्टी ने छत्तीसगढ़ की जनता से किया है, छत्तीसगढ़ की ढाई पौने तीन करोड़ जनता से किया है, मोदी की गारंटी का एक एक वादा हमारी सरकार आने वाले पांच वर्षों में पूरा करेगी। और मुझे भी बताते हुए हर्ष हो रहा है कि चुनाव प्रचार के दौरान हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री छत्तीसगढ़ की जनता से वादा किए थे कि हमारी सरकार बनेगी तो जो भी मुख्यमंत्री होगा उसका पहला काम होगा 18 लाख गरीबों का पक्का का मकान देने का। और 13 तारीख को हमारी सरकार शपथ ली और 14 तारीख को ही पहला कैबिनेट में ही हम लोगों ने निर्णय ले लिया कि पिछले पांच वर्षों में जो भी गरीब लोग 18 लाख लोग मकान से वंचित हुए हैं उनका मकान बनाने का काम करेंगे। और कल 25 दिसंबर था, हमारे प्रदेश के निर्माता भारत रत्न श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती थी, जिसको पूरा देश सुशासन दिवस के रूप में मनाता है। तो सुशासन का एक उदाहरण के रूप में और मोदी की गारंटी में हमारा वादा भी था कि हम 12 लाख से ज्यादा किसान जिनका दो साल का बोनस हम लोग की सरकार के समय हम लोग नहीं दे पाए थे, उसको देने का काम करेंगे। और कल छत्तीसगढ़ के जो अन्नदाता हैं, ऐसे 12 लाख से ज्यादा किसानों के खाते में सैंतीस सौ करोड़ रुपए से ज्यादा सीधे ट्रांसफर किए हैं। तो मोदी की गारंटी को निभाने की दिशा में हमारी सरकार चल पड़ी है और हम मुख्यमंत्री के नाते आश्वस्त करते हैं आप लोगों को और छत्तीसगढ़ की जनता को कि आने वाले पांच वर्षों में मोदी की गारंटी का एक एक वादा पूरा करेंगे। आप सब लोगों का फिर से अभिनंदन करते हुए मैं अपनी बात यहीं समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।